नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत करती हूँ Didi ki recipe में। मैं पूनम, आज मैं बनाने वाली हूँ आलू मंचूरियन, जो खाने में बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो मेरे तरीके से बनाएंगे तो रेस्टोरेंट का स्वाद भूल जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आपने मंचूरियन तो बहुत खाया होगा, आज मैं बनाऊंगी आलू मंचूरियन। तो सबसे पहले आलू को छील लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो आलू लिया है, तो फटाफट इसे छील लेते हैं। तो इसे फटाफट छीलना है। छीलने के बाद इसे हम ग्रेट करने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैंने आलू को छील लिया है। तो मैंने इस यहाँ पे पानी ले लिया है बर्तन में। तो इसमें मैं ग्रेटर से सब आलू को ग्रेट करूँगी। ये मोटे वाले से ग्रेट करना है हमें, पानी में ही करना है, नहीं तो ये काले पड़ जाएंगे आलू। तो इसके अच्छे से लच्छे बना लेना है, तभी तो कुरकुरे होंगे। इसी तरह सभी आलू के लच्छे बना लेना है दोस्तों। तो मैंने सारे आलूओं को यहाँ पे ग्रेट कर लिया है। अब क्या करना है, इसे तीन पानी से मैं वॉश करूंगी आलू के, ताकि इसका सारा स्टार्च एक्स्ट्रा निकल जाए। तो चलो इसे फटाफट धो लेते हैं। तो इसे देखिए, मैं इसका पानी ऐसे निचोड़ के फिर इस अलग बर्तन में डालूंगी। तो ये देखिए कितने खिले खिले हो जाएंगे। तो इसी तरह से एक बार हमें और इसे धो लेना है। फ्रेंड्स, ये देखिए, अब मैं इसे अच्छे से निचोड़ ले रही हूँ ताकि इसका सारा पानी झड़ जाए। तो इस तरह से इसे पूरा छान लेना है। आप चाहो तो कपड़े पे या स्टेनर में भी छान सकते हैं। मैं तो ऐसे दबा के इसका सारा पानी निकाल ले रही हूँ आलू में से। तो ये सब इसका स्टार्च निकल जाएगा। तो ये बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बनते हैं। तो खाने तो खाने में बहुत डिलीशियस लगता है। तो आलू मंचूरियन बनने के लिए ये आलू तैयार हो चुके हैं। तो बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। मंचूरियन बनाने के लिए मैंने आलू को ग्रेट कर लिया है। तो सबसे पहले मैं इस बड़े दो बड़े चम्मच मैंने इसमें मैदा डाल दिया है। हम पीछे से देखेंगे और लगेगा तो और डालेंगे। तो इसमें साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ मक्के का आटा। तो दो बड़े चम्मच में मक्के का आटा डाल रही हूँ। आप चाहो तो चावल का भी आटा डाल सकते हो, और मेरे पास चावल का आटा है तो मैं ये भी डालूंगी। इससे बहुत क्रंची स्वाद आता है। अब साथ ही साथ मैं इसमें डाल दे रही हूँ आधा छोटा सा चम्मच काली मिर्च। ये यहीं पे मैंने एक चम्मच ले लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, और साथ ही साथ मैं इसमें डालूंगी गरम मसाला। ये बहुत ज़रूरी है मंचूरियन में। लाल मिर्च पाउडर मैंने डाल दिया है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। आप चाहो तो ना भी डालो। आधा छोटा चम्मच चाट मसाला डाल रही हूँ, आप चाहो तो डालो, नहीं तो स्किप भी कर सकते हो। इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और अब हमें डालना है इसमें नमक। यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। नमक अपने स्वाद अनुसार डालना है। तो इसे अच्छे से मिला लेना है। पानी याद रखें कि इसमें पानी नहीं डालना है, ऐसे ही इसे मिलाना है, सानना है आटे के जैसे, आटे के जैसे इसे गूंथ लेना है, पानी नहीं डालना है हमें। सो फ्रेंड्स, ये देखिए मैं ऐसे सान रही हूँ, लेकिन सो फ्रेंड्स, इसे मैंने गूंथ लिया है, लेकिन मुझे ये लड्डू ऐसे बनने में नहीं हो रहा है, तो मैं इसमें थोड़ा सा और इसमें मैदा डालूंगी। फिर से इसे गूंथेंगे। सो फ्रेंड्स, ये देख लीजिए, ऐसे हल्के हाथों से इसके बॉल्स बनाना है। ये देखिए बन जा रहा है। जो छोटे छोटे छेद रह रहे हैं ना, इसमें जब तेल घुसेगा तो ये बहुत क्रंची बनेगा। तो इसके लिए आप टेंशन मत लीजिए, बस ऐसे ही हल्का सा इसे बना लेना है। देखिए, बस हल्के हाथों, इसे जोर से दबाना नहीं, बस इसे हल्के हाथों से इसके बॉल्स बना लेना है हमें। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे छोटे छोटे बॉल बना लिए, बस हल्के हाथों से ऐसे। और कढ़ाई में रख दिया है तेल गरम होने के लिए। तेल को एकदम धुआंधार गरम कर लेना है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो फ्रेंड्स, ये तेल देखिए धुआंधार गरम हो गया है। इसमें सभी बॉल्स को मैं डाल ले रही हूँ। हाई फ्लेम पे बॉल को डालना है और डालने के बाद हमें फ्लेम को कम कर देना है। तो ये मैंने सभी बॉल को डाल दिया है। अब धीमी आंच में इसे लो फ्लेम पे धीमी आंच में पकाएंगे। तो ये ऊपर से पक जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे, तो ये ध्यान देना है हमें। फ्रेंड्स, इसे मैं हाफ फ्राई कर ले रही हूँ, बाद में इसे हमें एक बार और इसे पकाना है। सभी बॉल्स को मैं निकाल ले रही हूँ और फिर से सारे जब बॉल्स कंप्लीट हो जाएंगे तो फिर इसे एक बार और डिप करना है ऑयल में। के भी बॉल्स को फ्रेंड्स पका ले रही हूँ इसी तरह। हमें ये याद रखना है कि जब हम बॉल्स को हाफ फ्राई कर रहे हैं तो वो अंदर से कुक होना चाहिए। अगर वो कुक नहीं रहेंगे अच्छे से तो बाद में ठंडे होने के बाद वो क्रंची नहीं रहेगा उनमें। हाफ कुक कर लिया, लेकिन देखिए इनमें का क्रंच क्रंच है इसके अंदर। तो ये हमें कच्चा नहीं छोड़ना है, जब भी हम इसे पकाएं तो पूरा पकाएं। फ्रेंड्स, यहाँ पे सभी बॉल्स को मैंने फ्राई कर लिया है। तो आप चाहो तो एक ही बार फ्राई करो, लेकिन मैं इसे डबल फ्राई करूंगी। इससे क्या होता है ना, रेस्टोरेंट वाला स्वाद आता है। रेस्टोरेंट में ऐसे ही करते हैं। तो मैं इसे एक बार और ऑयल में फ्राई करने वाली हूँ। ये देखिए क्रंच इसका, इसका जब फिर से फ्राई करेंगे ना तो इसका क्रंच और बढ़ जाएगा और खाने में और ही स्वादिष्ट हो जाएगी। चलिए इसे फिर से एक बार फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैंने तेल को एक बार फिर से धुआंधार गर्म कर लिया है। तो सभी बॉल्स को मैं इसमें फिर से डाल रही हूँ। तो फिर से इसे एक बार और पका लेना है ताकि इसका क्रंच जो बरकरार रहे। तो खाने में तभी ना एकदम टेस्टी लगेंगे मंचूरियन।
तो फ्रेंड्स, रेस्टोरेंट में भी ऐसे ही होता है, जब कोई कस्टमर आता है तो ये पकौड़ों को फिर से तल लेते हैं और सब्जी के साथ मिला के दे देते हैं। तो खाने में कितना मस्त लगता है ना, वैसे ही हम भी बना रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको बोरिंग लगता है दो दो बार पकाना तो आप एक बार भी पका सकते हैं। एक बार पकाएं, एक बार खाएं। ये तो अगर ये जो बॉल्स है इसे पका के रख देंगे हम एक हफ्ते के लिए, और फिर जब मन करे मंचूरियन खाने के तो फटाक से निकालें और सब्जी को फ्राई करें और मंचूरियन तैयार हो जाएगा। तो ये इजी रहता है कि इन बॉल्स को पका के रख लिया जाए। सो फ्रेंड्स, ये मंचूरियन बॉल एकदम से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए इनका कलर कितना बढ़िया आया है, एकदम डिलीशियस लग रहे हैं ना। तो अभी हम सारे बॉल्स को निकाल ले रहे हैं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, अभी से इसे खाने का मन कर रहा है। तेल को मैं झाड़ ले रही हूँ। फ्रेंड्स, ये बॉल्स का वॉल्यूम देखिए कैसा लग रहा है, है ना मज़ेदार। तो आप भी बनाइए इसी तरह से इन बॉल को। और ये देखिए मैं आपको फोड़ के दिखाती हूँ कितना डिलीशियस है ना। खा सब्जियों में यहाँ पे अदरक, लहसुन और मिर, हरी मिर्च लिया है जिसे मैंने इसे लंबा लंबा काट लिया है। प्याज लिए हैं, टमाटो लिए हैं, कैप्सिकम लिए ग्रीन वाली यानी कि हरी शिमला मिर्ची लिए है। तो आपको पीली लाल पसंद है आप वो भी ऐड कर सकते हैं। मैं दो चम्मच तेल लिया है और पतली सी लोहे की कढ़ाई है मेरी। आपको भी अगर हो सकता है तो आप ऐसे ही कढ़ाई लें और तेल को ऐसे ऐसे पूरी कढ़ाई में फेंट लें यानी कि मिला लें। गैस का फ्लेम हमें हाई पे रखना है और तभी सब्जी को भूनना है। तो सबसे पहले मैं इसमें अदरक डाल दे रही हूँ और साथ ही साथ मैं लहसुन डाल रही हूँ और हरी मिर्च को भी डाल दे रही हूँ। हाई फ्लेम पे ही पकाना है सब्जी को। मैं डाल दूंगी ये प्याज। हाई फ्लेम पे इसे पकाएंगे ना तो इनमें क्रंच बना रहेगा। तो सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। तो यहीं पे मैं डाल दूंगी कैप्सिकम को यानी शिमला मिर्ची को, और पलटते पलटते इसे पका लेना है। और यहीं पे मैं टमाटर भी डाल दे रही हूँ। यहाँ पे सब्जियां मेरी हाफ कुक हो चुकी हैं। तो अब मैं इसके अंदर मसाले डालूंगी। सो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें फ्लेवर ऐड करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। यहीं पे छोटा चम्मच मैंने आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दिया है। दो चम्मच रेड चिली सॉस डालना है। और यहीं पे मैं दो बड़े चम्मच डाल रही हूँ टमाटो केचप। और यहीं पे मैं एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ सोया सॉस।
और तकरीबन एक चम्मच मैं ग्रीन चिली सॉस डाल रही हूँ। दो चम्मच अरारोट लिया है। आप यहाँ पे मैदे का या कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और मिला लें अच्छे से। और फिर इस फ्लेवर में थोड़ा थोड़ा डालें और ऐसे मिला लें। इससे क्या रहता है, फ्लेवर एकदम गाढ़ा हो जाता है। तो अब हम इसमें बॉल डाल देंगे सभी बॉल। तो इसे अच्छे से अलट पलट लें। बॉल्स को ज़्यादा नहीं पकाना है, तो बस इसे हल्का अलट पलट लेना है, मिक्स कर लेना है, ज़्यादा देर नहीं पकाना है। अब गैस को मैं इसे बंद कर दे रही हूँ। ये देखिए आलू मंचूरियन तैयार हो गए हैं। तो ये लग रहे हैं ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। तो आप भी ऐसे ही अपने घर पे पकाइए। तो आप इस तरह से बनाएंगे ना तो बाहर का खाना भूल जाएंगे और उंगलियां चाटते रह जाएंगे। फ्रेंड्स कह रही हूँ आप भी इसी तरह बनाइए और खाइए। इसके लिए मैं कटोरी में निकाल लेती हूँ। ये देखिए, आप इस तरह से घर पे खाएंगे ना तो पक्का कह रही हूँ बाहर का भूल जाएंगे। तो थोड़ा सा प्याज डाल दे रही हूँ, आप चाहो तो ग्रीन अनियन भी डालिए। और मैं थोड़ा सा धनिया डाल दे रही हूँ। देखिए लग रहा है ना मज़ेदार, इसे देख के मुंह में पानी आ रहा है। आप लोग बताइए रेसिपी आपको कैसी लगी आलू मंचूरियन की। ये लग रही है कि आलू मंचूरियन है। तो, तो ऐसी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिए। तो रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक कर दीजिए और चैनल पे पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अगली रेसिपी आपको क्या चाहिए आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाय बाय, रखिए अपना ध्यान, लव you lot.